जम्मू पुरानी मंडी में सुबा सुबा इतनी भीड क्यों हैं चलिए चलके देखते हैं यहां लोग चारतव से खड़े हैं जम्मू में पुरानी मंडी के चोराहे पर करेक Maupa में. करनाया मैं आईजदी हुआ जरुआ हैं जरुआ हम आते हैं का यहां हिएक बेदा जोटे में में कुरी में वक्यार स्वागो तेश चमाने किस इस कालवा है शूजी कालवा कितने से टोना टुना स्टाड़ूपी से शुरू है और सुभा किताशना हिढे आप vet यह देखे जी वेशनो दजी सर्विंग स्विटनेश सिंस 1953 1953 से आप यहां सुजी का हलवा सेल कर रहे हैं सिटी चोग के हलवा से सभी इनको जानते हैं क्या बात है जी बिल्कुल ले रहे हैं जी सबके व्यूज लेंगे अच्छा ये अपने भी खाके भी लेंगे जी नमस्कार जी जी प्या लेंगे जी नमस्कार ये बड़े अश्चेर की बात है कितनी पेशन्स है सभी में यहां चितने हलवा लेने आए हैं चुप चाप खड़े हैं मैं तो अचानक यहां से जा रहा था मैंने देखा कि इतनी भीड यहां क्यों लगे हुई हैं अचानक यहां लेना खड़े हैं इनका अलवा देने का यह जो आप देख रहे हैं हल्वा इन्हों ने डाला उसके बाद उसको तोल के और फिर ये जो बोलो को महीं पढ़ा लेगा यह कर तक करके सब को हल्वा देते हैं 20 रुपे से शुरू जाता है आपको 20 रुपे 30 रुपे 40 रुपे विष्णुदा जी आप ही 1931 से अल्वा बेच रहे हैं आपने 77 से शुरू किया पहले इनके पिता जी यहां अल्वा बेच थे थे जी बहुत अच्छी बात किया है कि इन्होंने कहा है कि जितना बोलेंगे उतना टाइम वेस्ट होगा हल्वे को बराबर चला रहे हैं और यह जो अंदाज इनका है ठक ठक करके यह देखिए क्या बात है जी लो जी लो आप कबसे यह अल्वा खा रहे हैं जब बच छोड़ते थे तब से इनके बास आ रहे हैं बहुत ही डिलीशियस और शुद्र दिस्टी की का इनका अल्वा है अरे बात है बिटी आपी अल्वा खाने आयो स्कूल जा रहे हो आई तो संडे है ना है तुईशन जा रहे हो कब से अल्वा खा रहे हो यहां है कब से खारे हो अल्वा आपको अच्छा लगता है यह अल्वा क्याना मैं आपका तमन्ना तमन्ना भी यहां आई है देखें कितनी छोटी बच्ची है और यहां हल्वा खाने के लिए आई है टुईशन जा रही है संडे का दिन है और आप यहां पूरी भीड दे सकते हैं वा जी वा क्या बाद है जी एक दम शुद्ध देशिगी की खुश्बू आरी है लवे में से पूर जन्नी भाई निर्मल इसी प्रकार से पूरे भारत में जहां जहां इस प्रकार के स्वाधिष्ट व्यंजन बनते हैं मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से आपको दिखाता हूँ क्या ना मैं जी आपका बावी सर बावी कबसे आप खा रहे हैं हल्वा तीस पैंति साल हो गए क्या खासियत के आए हल्वे की बहुत बड़ी है ज़र है कि हफ्ते में एक बार संटे को आल्मूद खाता है तो घर में सबके लिए भी लेके जाते हैं साथ में यहां आकर खाना और टैक करा के लेके जाना तो अभी बहुत व्यस्थ हैं और यह सुभा कितने मज़े शुरू कर देते हैं जी आप और कितने मज़े तक चलता है नो से दस के बीच में जब हल्वा खतम हो जाता है तो उस समय आप चले जाते हैं कमाल जी बहुत ही अद्बुत यह हमारा भारत और हमारे कितने पेशेंस के साथ खाते हैं यह सबसे अद्बुत बात है जैहो विश्णो जजजी आपको मैं नमन करता हूँ आप स्वादी स्विएंजन बनाके खिलाते हैं बहुत ही पुन्य का काम है जी है यह देखिया जी कितना रशाई समय यहां अभी भी लगबश 40-50 लोग यहां खड़े हैं जो बना रहे हैं इदर एक और यूट्यूबर जो है वो अपना ब्लॉग बना रहे हैं क्या बात है जी आदे क्या नाम है आपका मेरा नाम परमवीर है और मैं आदा इंटे से वेट कर रहा है अब जाके आदा इंटे के बाद मुझे हल्वा मिला तो फाइनली आप मैं खाने लगा आपके चैनल क्या नाम है परमवीर ब्लॉगर जमूगी रहने वाले हैं चलिए जी बहुत बहुत शुब कामना है परमवीर जी से जानकारी हमें मिली है आप कब से खा रहे हैं अब जब बच्चा साथ अब से जब प्रैमली के साथ आया करता लेकिन आप बड़ा हो गया अब फुदी आना बढ़ता है क्या वाद है बहुत बड़िया जी बहुत बहुत धन्यवाद निर्मल रतनलाल वैल एक चैनल है दूसरा है फूड जर्नी भाई निर्मो पूड जर साथा मन पसंद सिटी चोग दा हल्वा शिरी अमना शर्मा ओदेश शुब हत्था करने सन 1950 शुरू हया सा लोग सानू प्यार करने पंडिजी दा हल्वा आखन लगी फे अज अपनी दोगरी प्रता करन बड़े विश्वास करने जुडे दे हां ये कारन एई जी वजा करने असपतल ते कने डूनेच हल्वा परोजदेयां पारतिये जड़े कने जुडे रैसिंग असी शुरू कोलों कोलांगे खांदानी परंपरा दी सत्तर साला दा सत्तर साला दा चला रहे हां साड़ा हल्वा राजेश खन्ना और ते कन्ने मशूर हस्तियां बड़ा पसंद किता है ये देखे जी डोगरी में एक बहुत ही अच्छा यान लिखा हुआ है जम्मू में इसमया हम रगुनात बाजार की और खड़े हैं आप देख सकते हैं या यह बहुत ही सुन्दर पिलर्स इस रोड के ओपर बने हुए है रगुनात बाजार और यह जो भारत माता चोक है हम उस और जा रहे हैं जम्मू में एक बहुत ही प्रसिद हल्वे वाले हैं जिनें पंडी जी हल्वे वाले के नाम से जानते हैं यह सिटी चोक यह पुरानी मंडी रोड और यह इस चुराय पे यह नानेक मंडी बजार है और यह सामने जो आप भीड देख रहे हैं यह वही पंडी की हल्वे वाले सुबह छे बजे आ जाते हैं और हल्वा लेने वालों की यह भीड है कितनी पेशेंस के साथ सभी लोग यह खड़े हैं अपनी वाली का इंजार कर रहे हैं जल्दी आने वालों का यह कोई गाम नहीं है अगर कोई यह सोचे कि मैं जाके फटा-फट वहां से हल्वा ले लू ऐसा किसी के साथ भी होगा आप यह इन में हल्वा बना के लाते हैं और यह हल्वा यहां से परोस्ते हैं लोग टैग भी गड़ा के लिखे जाते हैं आज रविवार का दिन है दिसंबर 18 दिसंबर को और पंड़े जी यह बड़ी अद्बुत वादा इने कैसे पसा लगता है कि कोन पहले आया और किसको अलवा देना है यह इनका अनुभव है और इनका अलग अंधास हल्वा देने का सब लोग इतने इतने नान के साथ शांती के साथ खड़े हैं अपनी वारी का इंजार करने हैं यह देखिए जी विश्णो दजी अपने पिता जी की विरासत को कॉंटिन्यू किये हुए हैं और उन्हें गर्व है कि उनको सभी पंडिजिदा हल्वा के नाम से पैचाने लगे हैं जो अपनी डोगरी प्रथा करने में विश्वास के साथ जुड़े हुए हैं और देशी स्टाइल पत्तल और डोने में हल्वा प्रोसना उनके लिए गर्व की बात है अपनी खांदानी परपरा जो 70 सालों से चली आ रही है इनका हल्वा राजेश खन्ना और बहुत सी मशूर हस्तियों ने भी बहुत पसंद किया है फूड जर्नी बाई निर्मल ये देखिए जी अब पैक हो रहा है एक बार वो भी दिखा दे पंडी जी किस तरह से पैक कर रहे हैं पर कमाल यह जो इनकी टक-टक आती है ना हर कड़्ची की वह एक इनका अलग ही अंदाज है अगर प्यार पिछे कड़ा तेरे करना मैं तरह काम नहीं होगा ये देखिए जी साड़े साथ सो ग्राम हलवा इन्होंने पैक किया अभी क्या रेट किया जी एक किलो का 200 रुपे किलो अरे वाह इतना सस्ता वह भी देशी घी का क्या बात है जी हमारी शुब काम नाए आपको जी नवस्ते जी जै हिन जै भारत किलो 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 किलो